हेलो दोस्तों, jssc pariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग इस जीके के सीरीज में एक बार फिर से 500 महत्वपूर्ण प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को करने वाले हैं, जिसमें कि क्वेश्चन जो होंगे ये ssc या एएफसीएटी या railway के एग्जाम में आए हुए प्रश्न होंगे। यानी कि ये पहले के एग्जाम में जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आए हुए थे उसको हम लोगों ने इस सेट में शामिल किए हैं। तो इस 500 के क्वेश्चन में भारत का भूगोल टॉपिक से 175 क्वेश्चन रहेंगे और बाकी के क्वेश्चन जो रहेंगे वो सामान्य विज्ञान और सामान्य ज्ञान से रिलेटेड होंगे। तो चलिए हम लोग प्रश्न नंबर एक के साथ आरंभ करते हैं। तो भारत का भूगोल टॉपिक का पहला क्वेश्चन है कि भारतीय क्षेत्र का सुदूर दक्षिणी बिंदु इंदिरा बिंदु कहाँ स्थित है? तो ये जो है ग्रेट निकोबार द्वीप पर स्थित है। तो याद रखिएगा ग्रेट निकोबार इसका सही जवाब हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है कि पृथ्वी के थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा खाली स्थान है। तो भारत का हिस्सा बताना है कि थलीय क्षेत्रों में भारत का हिस्सा कितना है। तो 2.4% भारत का हिस्सा है थलीय क्षेत्रों में। तीसरा नंबर का क्वेश्चन है कि भारत के दक्षिणी बिंदु जिसे खाली स्थान कहते हैं 2004 में सुनामी के बाद जलमग्न हो गया था, तो कौन सा जगह है? तो उस जगह का नाम है Indira point, option number A Indira point. आगे है चौथा नंबर का क्वेश्चन कि भारत की मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है? ठीक है, तो भारत का जो मुख्य भूमि है उसका सबसे दक्षिणी छोर जो है वो है कन्याकुमारी, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए आगे है कि निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा म्यांमार के साथ सीमा साझा नहीं करता है? तो एक राज्य का नाम बताना है जो कि म्यांमार के साथ सीमा को साझा नहीं करता है। तो दिए गए ऑप्शनों में से असम ही एकमात्र ऐसा स्टेट है जो कि म्यांमार के साथ सीमा साझा नहीं करता है। बाकी मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड असम के साथ सीमा साझा करते हैं। आगे है छठा नंबर का कि भारतीय स्टैंड समय, जो भारत का स्टैंडर्ड समय है पाकिस्तान स्टैंडर्ड समय से कितने मिनट आगे है? तो पाकिस्तान से हम लोग 30 मिनट आगे हैं, यानी कि हमारा समय पाकिस्तान से 30 मिनट आगे है। अगला क्वेश्चन है सेवन नंबर का कि भारत खाली स्थान के साथ अपनी सीमा की साझा साझेदारी जो है वो करता है, तो किसके साथ अपनी सीमा को साझा करता है? तो दिए गए ऑप्शनों में से म्यांमार के साथ सीमा को साझा करता है। आगे है एट नंबर का कि भारत की आगे है कि भारत की जल सीमा रेखा कितने देशों से मिलती है? तो भारत की जल सीमा रेखा जो है वो तीन देशों से मिलती है, पाकिस्तान से और श्रीलंका से और बांग्लादेश से। आगे है कि अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह खाली स्थान के द्वारा विभाजित किए जाते हैं, जिसकी चौड़ाई 150 किलोमीटर है। ठीक है, तो उस चैनल का नाम है 10 डिग्री चैनल। ठीक है, आगे है कि भारत की सीमाएं इनमें से किस देश के साथ नहीं लगती है? तो इनमें से ताजिकिस्तान के साथ भारत की सीमा नहीं लगती है, बाकी चीन, म्यांमार और भूटान के साथ लगती है। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से किस भारतीय राज्य की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को स्पर्श नहीं करती है? तो उस राज्य का नाम बताना है। तो पश्चिम बंगाल का सीमा जो है बांग्लादेश के साथ अटैच है। उसी प्रकार हिमाचल प्रदेश का सीमा जो है वो चाइना से अक्साई चीन से रिलेटेड है और पंजाब का जो सीमा है वो पाकिस्तान के साथ अटैच है। लेकिन हरियाणा ही एक ऐसा दिए गए ऑप्शन में से स्टेट था जो कि किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करता है। आगे है कि कौन सी खाड़ी भारत तथा श्रीलंका को विभाजित करता है? ठीक है, तो भारत तथा श्रीलंका को विभाजित करने वाली खाड़ी का नाम बताना है। तो उस खाड़ी का नाम है पाक की खाड़ी। आगे है कि बांग्लादेश की थलीय सीमा किसके साथ है? तो बांग्लादेश की जो थलीय सीमा है वो भारत और म्यांमार के साथ है। फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन है कि भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ है? तो भारत की सबसे लंबी सीमा जो है वो बांग्लादेश के साथ है। ठीक है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बांग्लादेश। आगे है भारत में जैव भौगोलिक क्षेत्र कितने हैं? ठीक है, तो भारत में दस जैव भौगोलिक क्षेत्र हैं। ठीक है, आगे है कि कर्क रेखा निम्नलिखित राज्यों में से किससे होकर नहीं गुजरता है? ठीक है, तो दिए गए ऑप्शन में से बताना है कि कौन से स्टेट से नहीं गुजरता है। तो जिसके इसको याद करने का ट्रिक है कि मित्र पर गमछा झार। ठीक है, तो मित्र पर गमछा झार, तो उसमें क्या क्या आ जाएगा? तो हम लोग देख लेते हैं, शुरू में हो जाएगा मिजोरम, उसके बाद त्रिपुरा, ठीक है, उसके बाद है यहाँ पास रस राजस्थान शामिल है, यानी कि इसमें जो है वो मणिपुर शामिल नहीं है, तो मणिपुर ऑप्शन में से बाहर हो जाएगा। चलिए आगे है कि खाली स्थान से हिम नदी बहती है, तो उस नदी का नाम बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा कि बर्फ के जमाव से हिम नदी बहता है। ठीक है, बर्फ यदि एक जगह पर ज़्यादा जम जाएगा तो वहाँ से हिम नदी बहना जो है स्टार्ट हो जाएगा। ग्लेशियर धीरे धीरे बर्फ का पगलेगा तो वहाँ से नदी का निर्माण होगा, और यदि ढलान क्षेत्र होगा तो वहाँ से पानी नीचे की ओर ढलेगा। चलिए आगे है एटीन नंबर का कि खाली स्थान एक पर्वत श्रृंखला है जो भारतीय प्रायद्वीपीय द्वीप के पश्चिमी तट के लगभग समांतर चलती है और दुनिया में जैव विविधता के आठ सबसे आकर्षण के केंद्र में से एक है। कभी इसे भारत महान ढलान भी कहा जाता था, तो उसका नाम बताना है। तो उसको बोलते हैं पश्चिमी घाट, ठीक है। पश्चिमी घाट के एरिया को भारत का महान ढलान भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि पश्चिमी घाट का जो एरिया है उसमें एक ढलाव नुमा सा आकृति मैप में बनता दिखाई देता है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी। आगे है कि माउंट एवरेस्ट की चोटी समुद्र के स्तर से लगभग के द्वारा किया गया था, ठीक है, मतलब कि कितना ऊंचा चोटी है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि उनतीस हजार। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है, ठीक है, तो भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर को बताना है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि सियाचिन ग्लेशियर। जो सियाचिन ग्लेशियर है वो भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। आगे है कि निम्न में से क्या नेपाल के मुख्य स्थलाकृति क्षेत्रों का हिस्सा नहीं है, ठीक है, तो नेपाल के मुख्य स्थलाकृति क्षेत्रों के हिस्सा के बारे में बताना है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा Deccan, option number C the right option. आगे है कि अरावली पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ठीक है, तो अरावली पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी की बात करेंगे तो हो जाएगा गुरु शिखर, ठीक है, अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी का नाम है गुरु शिखर। आगे है कि तेईस नंबर का क्वेश्चन कि माउंट एवरेस्ट खाली स्थान में स्थित है, तो माउंट एवरेस्ट कहाँ स्थित है आपको बताना है। तो माउंट एवरेस्ट जो है वो नेपाल देश में स्थित है, आप भारत को ना मारें, ठीक है, भारत आपसे हड़बड़ी में टिक आउट हो जाएगा, लेकिन नेपाल में है। आगे है कि भारत के मुख्य पर्वतों की रेंज में इनमें कौन सा पर्वत सम्मिलित नहीं है, तो इनमें से हिंदू कुश पर्वत जो है वो सम्मिलित नहीं है। आगे है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी शिखर, ठीक है, अनाईमुड़ी शिखर जो है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सी श्रृंखला भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है, ठीक है, तो भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला की बात करेंगे तो हो जाएगा अरावली पर्वत श्रृंखला। आगे है कि माउंट कंचनजंघा पर्वत क्या है, तो जो माउंट कंचनजंघा पर्वत है वह विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है, ठीक है, जो माउंट कंचनजंघा है वह विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है।
आगे है कि गुरु शिखर क्या है, ठीक है, तो गुरु शिखर जो है वो अरावली रेंज की सबसे ऊंची चोटी है। ऑप्शन नंबर इसका ए ही राइट हो जाएगा। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, ठीक है, तो भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान का नाम अगर हम लोग जानेंगे तो है थार रेगिस्तान, ठीक है, थार रेगिस्तान भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। आगे है कि इनमें से किस राज्य के एक हिस्से में थार मरुस्थल नहीं है, तो किस राज्य में थार का मरुस्थल नहीं है, तो उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में थार का मरुस्थल नहीं है, लेकिन गुजरात, हरियाणा और पंजाब और राजस्थान के क्षेत्रों में थार का मरुस्थल आपको देखने को मिलेगा। चलिए आगे है कि सफ़ेद रेगिस्तान भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है, तो सफ़ेद रेगिस्तान जो है वो गुजरात में स्थित है। आगे है कि थार का रेगिस्तान में स्थित है, तो थार का रेगिस्तान कहाँ स्थित है, तो थार का रेगिस्तान जो है राजस्थान में स्थित है। आगे है कि चित्रकूट झरना इंद्रावती नदी पर पड़ता है, जिसे अक्सर भारत के नियाग्रा झरने के रूप में जाना जाता है, वह खाली स्थान में स्थित है, तो जो है छत्तीसगढ़ में स्थित है। आगे है उलर झील सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है जो खाली स्थान राज्य में स्थित है, तो बुल्लर झील या उलर झील जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। आगे है कि झील एशिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झीलों में से एक है, तो उस झील का नाम बताना है, उस झील का नाम हो जाएगा बुलर झील। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सी झील सैलाइन सोडा झील है जो उल्कापात के प्रभाव से बुल्धाना जिले में बनी थी, तो उसका नाम हो जाएगा लोनार झील। लोनार झील जो है वो बुल्धाना जिला में बनी थी। आगे है कि निम्न में से जो अलग या विषम है उसको चुनना है, तो ऑप्शन ए है डल झील, सांभर झील, बेम्बानद झील, बुलर झील, तो इसका अलग जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सांभर झील। आगे है कि कुंचिकल जलप्रपात कहाँ स्थित है, तो कुंचिकल जलप्रपात जो है वो कर्नाटक स्टेट में स्थित है। याद रखिएगा कुंचिकल कर्नाटक स्टेट। चलिए आगे है कि इनमें से किस झील का निर्माण दक्कन के बेसाल्ट, बेसाल्टिक चट्टानों पर बड़े जो उल्कापिंड के गिरने के प्रभाव से हुआ है, तो हो जाएगा लोनार झील। आगे है कि भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है बुल्लर झील। कहाँ है, तो जम्मू कश्मीर है। आगे है कि निम्नलिखित में से किस उत्तरी राज्य में गोएचा ला पास स्थित है, तो गोएचा ला पास जो है वो सिक्किम स्टेट में स्थित है।
आगे है जलेपला और नाथुला दर्रा निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो जलेपला और जो नाथुला है और गोयचाला पास जो है वो सभी के सभी सिक्किम में स्थित है। आगे है कि दादरा एवं नगर हवेली की राजधानी कहाँ है? तो दादर एवं नगर हवेली की राजधानी है सिलवासा। आगे है कि नागालैंड की राजधानी कौन सी है? तो नागालैंड की राजधानी क्या है? तो कोहिमा। आगे है कि मिजोरम की राजधानी कहाँ है? तो मिजोरम की राजधानी है आइजोल। आगे है इनमें से कौन केंद्र शासित प्रदेश दमन एवं दीव की राजधानी है? तो दमन एवं दीव की राजधानी जो हो जाएगा दमन ही हो जाएगा। आगे है फोर्टी सेवन कि आंध्र प्रदेश राज्य की राजधानी कौन सी है? तो आंध्र प्रदेश राज्य की जो राजधानी है वो है अमरावती। ठीक है, आंध्र प्रदेश का राजधानी अमरावती और तेलंगाना का हैदराबाद, आप याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे है कि निम्नलिखित में से किसे अरेबियन समुद्र की रानी कहा जाता है? तो अरेबियन समुद्र की रानी जो है वो कोची को कहा जाता है। आगे है कि नेत्रिनी द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो नेत्रिनी द्वीप जो है वो लक्षद्वीप में स्थित है। आगे है निम्नलिखित में से भिन्न या असंगत को चुनना है। तो option A Agartala, B Tripura, C Kohima और डी शिलोंग। यानी कि आगरा, सॉरी ए सी और डी जो है राजधानी है, लेकिन बी क्या है स्टेट है, तो वो अलग हो जाएगा। आगे है वर्ष 2014 में किस राज्य का जन्म हुआ था? तो वर्ष 2014 में तेलंगाना स्टेट का जन्म हुआ था। आगे है कि किस भारतीय शहर को गुलाबी शहर भी यानी कि पिंक सिटी भी कहा जाता है? तो जयपुर शहर को पिंक सिटी या गुलाबी सिटी कहा जाता है। आगे है यहाँ पास कि जम्मू कश्मीर सरकार की ग्रीष्मकालीन राजधानी खाली स्थान में है। तो जम्मू कश्मीर सरकार की जो ग्रीष्मकालीन राजधानी है वो जो है श्रीनगर में स्थित है। आगे है कि अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है? ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। आगे है फिफ्टी फाइव की लाक्षाद्वीप सागर को और किस नाम से जाना जाता है? तो लक्षद्वीप सागर के नाम से जाना जाता है। आगे है कि भारतीय राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश की कितने समुद्र तट से संबंध रखता है? इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक।
आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप लक्षद्वीप से संबंधित नहीं है? तो जो नील है वो लक्षद्वीप से संबंधित नहीं है, बाकी मिनिकोय, कवारती और अमीनी जो है लक्षद्वीप से संबंधित है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रफल के मामले में भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है? तो भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है क्षेत्रफल की दृष्टि से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। आगे है कि मदुरै शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो जो मदुरै शहर है वो बेगई नदी के तट पर स्थित है। आगे है कौन सा भारतीय राज्य अधिकतम संख्या के अन्य भारतीय राज्यों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है? इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि असम। असम जो है भारतीय राज्य अधिकतम संख्या से अन्य भारतीय राज्य से साझा करता है तो हो जाएगा असम। आगे है कि नदी द्वीप मांजुली जो भारत का पहला और एकमात्र द्वीप जिला है बन गया है वो किस स्टेट में है? तो वो जो है असम में है। आगे है कि कौन से भारतीय शहर को मोतियों की शहर के रूप में जाना जाता है, क्योंकि एक समय यह केवल हीरे और प्राकृतिक मोतियों का वैश्विक केंद्र बताया जाता था। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर ए यानी कि हैदराबाद। आगे है नीचे दिए गए नदियों की जोड़ियों में कौन सी नदियां भारत के दक्षिणी भाग में बहती है? तो उसका नाम हो जाएगा कावेरी और गोदावरी। आगे है कि अद्वितीय प्रयोगात्मक शहर आरोविलो कहाँ स्थित है? तो ये जो है पुडुचेरी में स्थित है। आगे है गोदावरी नदी किस राज्य में से होकर गुजरती है? नहीं गुजरती है। तो गोदावरी नदी जो है गुजरात से होकर नहीं गुजरती है, लेकिन वह छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है। आगे है कि झेलम, चिनाब और रावी उपनदी हैं, तो किसके उपनदी हैं? तो सिंधु नदी के उपनदी हैं, यानी कि सिंधु के सहायक नदियां हैं झेलम, चिनाब और रावी। आगे है कि इलाहाबाद के त्रिवेणी संगम के तीन नदियों में से निम्नलिखित कौन सी नदी भूमिगत नदी है? तो उसका सही जवाब हो जाएगा सरस्वती नदी। आगे है कि कृष्णा नदी विवाद में खाली स्थान एक पक्ष नहीं है, तो ये जो है तमिलनाडु जो है एक पक्ष उसका नहीं है।
आगे है कि बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा की मुख्य शाखा को किस नाम से जाना जाता है? तो पद्मा नाम से जाना जाता है। आगे है कि प्रहिंता नदी, पेन गंगा नदी और वैन गंगा नदी के जल के साथ गोदावरी नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा वर्धा। आगे है कौन सी नदी अमरकंटक से निकलती है? तो नर्मदा नदी जो है वो अमरकंटक से निकलती है। आगे है कि कालिंदी नदी का दूसरा नाम क्या है? तो कालिंदी नदी का दूसरा नाम है यमुना नदी। आगे है निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल तिब्बत में है? तो जो ब्रह्मपुत्र का उद्गम स्थल है वो तिब्बत में है। आगे है निम्न में से कौन सा कथन भारतीय नदियों के विषय में सत्य नहीं है? तो वो जो कथन है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हिमालयी नदियाँ बहुत छोटे डेल्टा का गठन करती हैं, ये गलत है। आगे है निम्न में से कौन सी एक अंतर्देशीय जल निकासी के साथ एक नदी नहीं है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा पेरियार। आगे है कि यालिंग ट्रेम्पो का प्रचलित नाम क्या है? तो उसका नाम है ब्रह्मपुत्र। आगे है कि इनमें से कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी है? तो गंगा की सहायक नदी का नाम हो जाएगा गंडक। आगे है कि भारत सरकार ने भारत में खाली स्थान नदियों को प्रमुख नदियों के रूप में वर्गीकृत किया है। तो कितने नदियों के रूप में वर्गीकृत किया है? तो बारह नदियों के रूप में वर्गीकृत किया है। आगे है किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? तो दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। आगे है निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट में से निकलती है? तो उसका सही जवाब हो जाएगा कृष्णा नदी। आगे है दोस्तों कि कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती है? तो अरब सागर में नर्मदा, ताप्ती और पेरियार नदी मिलती है, लेकिन महानदी जो है बंगाल की खाड़ी में मिलती है। आगे है कि भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी जो है वो है गोदावरी नदी। गोदावरी नदी को दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है। आगे है भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है जो समुद्र में प्रवाहित नहीं होती है? तो जो समुद्र में प्रवाहित नहीं होती है उसका नाम बताना है। सही जवाब हो जाएगा कि यमुना नदी। आगे है कि निम्न में से कौन सी सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है? तो सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है, वो है चंबल नदी। आगे है किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है? तो जो ऑप्शन नंबर सी यानी कि गोदावरी नदी जो है वो दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है।
आगे है कि नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है वो है अमरकंटक की पहाड़ियाँ। आगे है कि इनमें से कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? तो जो गंगा की सहायक नदी नहीं है वो है मानस नदी। आगे है कि ब्रह्मपुत्र नदी निम्नलिखित में से किस देश से होकर प्रवाहित नहीं होती है? तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो नेपाल से होकर प्रवाहित नहीं होती है, लेकिन चीन, बांग्लादेश और भारत से होकर के प्रवाहित होती है। आगे है कि भारत में सबसे पुराना बांध कौन सा है? तो भारत में सबसे पुराना बांध जो है वो कलानाई है, ग्रेट अनिकुट। आगे है कि प्रयागराज में त्रिवेणी संगम किसका संगम माना जाता है? तो जो है तीन नदियों का संगम माना जाता है। आगे है कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? तो कोयना बांध जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है। आगे है सत्तर वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र घेरता है, इसे विश्व का प्राचीनतम पानी नियंत्रण करने वाला संख्या में से एक माना जाता है। तो आगे है तिरानवे नंबर का कि हीराकुंड डैम किस नदी पर स्थापित किया गया है? तो हीराकुंड डैम जो है महानदी पर स्थापित किया गया है। आगे है कि अलमाटी बांध जल विद्युत परियोजना खाली स्थान नदी पर है, ये जो है कृष्णा नदी पर है। आगे है कि शरावती पन बिजली परियोजना खाली स्थान में है, तो जो है कर्नाटक में स्थित है। आगे है हीराकुंड जलाशय किस नदी पर निर्मित किया गया है? तो हीराकुंड जलाशय जो है वो ऑप्शन नंबर सी यानी कि महानदी पर स्थित किया गया है। आगे है निम्नलिखित बिजली घरों में से कौन दामोदर घाटी परियोजना के साथ जुड़ा हुआ है? तो दामोदर घाटी परियोजना के साथ जो जुड़ा गया हुआ है वो है दुर्गापुर और चंद्रपुरा और मैथन डैम। आगे है कि तुंगभद्रा बहुउद्देशीय परियोजना निम्नलिखित में से नदियों में से किस नदी की उपनदी के तट पर स्थापित किया गया है? तो उस उपनदी के तट का नाम हो जाएगा कृष्णा नदी। आगे है कि जायकवाड़ी परियोजना जो कि सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है किस नदी पर स्थित है? तो ये जो है गोदावरी नदी पर स्थित है। आगे है कोसी बाढ़ नियंत्रण और सिंचाई परियोजना में स्थित है, तो ये जो है बिहार में स्थित है।
आगे है कि काली मिट्टी के लिए सर्वाधिक उपयुक्त नकदी फसल कौन सी है? तो उस फसल का नाम हो जाएगा कपास। आगे है कि दक्षिण पश्चिम मानसून में उत्पन्न होता है, तो ये जो है दक्षिण पश्चिम मानसून हिंद महासागर से उत्पन्न होता है। आगे है कि मृदा के अध्ययन का उल्लेख करने के लिए प्रयुक्त शब्द क्या है? तो इसका प्रयुक्त शब्द जो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि भूमि विज्ञान। आगे है 104 नंबर का कि बारिश के तुरंत बाद उत्पन्न हुई मिट्टी की सौंधी खुशबू को क्या कहते हैं? तो उसे पेट्रीचर कहते हैं। आगे है अधिकांशतः रेत और गाद द्वारा नदियों और समुद्री लहरों द्वारा जमा किए गए हैं, तो वो जो होते हैं वो जलोढ़ मिट्टी को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। आगे है कि तमिलनाडु, उड़ीसा और छोटा नागपुर और मेघालय के छोटे हिस्सों में पाई जाने वाली खाली स्थान का लाल होता है और यह कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है। तो ये जो है वो ऑप्शन नंबर सी लेटेराइट मिट्टी है। खाली स्थान मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है, तो काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। आगे है सभी प्रकार की मिट्टी के गठन के खाली स्थान मूलभूत सामग्री हैं, तो मूलभूत सामग्री कौन सा है? तो इसका मूलभूत सामग्री है चट्टान। आगे है 109 नंबर का कि ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो जो है कछारीय मिट्टी पाया जाता है। आगे है भारत के कुछ भागों में मिट्टी का रंग लाल होने के कारण क्या है? तो मिट्टी का रंग लाल होने का जो कारण है वो हो जाएगा मिट्टी में जो है फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी होना। आगे है कि कपास की काली मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो कपास की काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। आगे है कि भारत में कपास की फसल उगाई जाती है, तो भारत में कपास की फसल जो है काली मिट्टी में उगाई जाती है। इसके बाद है कि लाल मिट्टी पर खेती करना कठिन है क्योंकि, तो लाल मिट्टी पर खेती करना कठिन है क्योंकि इसकी जल धारण क्षमता कम होती है। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम छिद्र युक्त है? तो ये जो है चिकनी मिट्टी न्यूनतम छिद्र युक्त है। आगे है क्रिकेट का बल्ला बनाने के लिए किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है? तो विलो लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं? तो भारत के मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं। आगे है कि हुलुक गिब्बन नामक जानवर कहाँ पाया जाता है? तो हुलुक गिब्बन नामक जानवर जो है अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। आगे है कि भारत में सर्वाधिक व्यापक वनों के प्रकार कौन से हैं? तो ये जो है पर्णपाती वन है। आगे है बड़े पैमाने पर केसर का उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो बड़े पैमाने पर केसर का उत्पादन जम्मू और कश्मीर में किया जाता है। आगे है बागवानी रिपोर्ट 2015 में पूर्ण उत्पादन मूल्य के अनुसार कौन सा भारतीय राज्य सर्वाधिक जो है वन उत्पादन राज्य है? तो बागवानी उत्पादन में हो जाएगा उत्तर प्रदेश। आगे है निम्न में से कौन सा गैर खाद्य फसल है? तो जो फाइबर फसल है वो गैर खाद्य फसल है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कच्चे रेशम का उच्चतम उत्पादक है? तो कर्नाटक जो है वो कच्चे रेशम का उच्चतम उत्पादक है। आगे है कि भारत का कौन सा राज्य जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो पश्चिम बंगाल जो है जूट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। आगे है विश्व में भारत सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में कौन सी फसल उगाता है? तो जो है गेहूं का फसल उगाता है। आगे है निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसमें केसर की खेती की जाती है? तो वही जम्मू कश्मीर में की जाती है। आगे है राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की रिपोर्ट जिसका शीर्षक है बागवानी संबंधी आंकड़ों एक नज़र में 2015 के अनुसार भारत में सेब की सबसे ज़्यादा पैदावार किस राज्य में होती है? तो सेब की सबसे ज़्यादा पैदावार जो है जम्मू और कश्मीर राज्य में होती है, जो कि केंद्र शासित प्रदेश में विभाजित कर दिया गया है। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा सही है? खरीफ फसल सर्दियों में आ, फसल है, तो जो खरीफ फसल है ये क्या है? ये यहाँ पास ये गलत है, ठीक है। कौन सा सही बताना है? तो इसी में बी भी गलत है और सरसों जो है खरीफ यानी कि ये भी गलत है। तो एकमात्र इसमें सही ऑप्शन है जो कि है कि गेहूं रबी फसल है, तो ये बिल्कुल सही है। आगे है कि भारत में सबसे ज़्यादा खेती किस फसल की होती है? तो चावल की खेती सबसे ज़्यादा होती है। आगे है अधिकतर केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक में होने वाली निम्नलिखित में से किस फसल को 35 डिग्री सेल्सियस तापमान और 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा की आवश्यकता होती है? तो जो है रबड़ हो जाएगा। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्रमुख चाय उत्पादक राज्य है? तो भारत का प्रमुख चाय उत्पादक राज्य है पश्चिम बंगाल।
आगे है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में कौन लोकप्रिय हैं? तो भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में जो है डॉक्टर वर्गीज कुरियन लोकप्रिय हैं। आगे है कि भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे जाना जाता है? तो श्वेत क्रांति का जनक जो है वर्गीज कुरियन को माना जाता है। आगे है कि मोनाजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है? तो मोनाजाइट रेत में जो है थोरियम खनिज मौजूद होता है। आगे है एम एस स्वामीनाथन नामक भारतीय अनुवांशिकी विद ने इसमें प्रमुख भूमिका निभाई थी। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि हरित क्रांति में प्रमुख भूमिका निभाई थी। आगे है पानीपत रिफाइनरी किसके अंतर्गत आती है? तो पानीपत की जो रिफाइनरी है वो आई ओ सी एल के अंतर्गत आता है। एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहाँ है? तो एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र है असम। आगे है कि अबरख किस राज्य में बहुतायत में पाया जाता है? तो अबरख जो है वो सी यानी कि बिहार राज्य में बहुतायत में पाया जाता है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सी घाटी कोयला भंडार की बड़ी मात्रा के लिए जानी जाती है? तो जो है दामोदर घाटी कोयला भंडार के लिए सबसे बड़ी मात्रा के लिए जानी जाती है। आगे है कि जुबली कर्नाटक में मुख्यालय वाले ने अपने क्षेत्र के तहत आने वाली गाड़ियों में हरित ईंधन बायोडीजल का प्रयोग किया, तो जो है दक्षिण पश्चिमी रेलवे ने आरंभ किया था। आगे है कि भारत का राष्ट्रीय रेल संग्रहालय स्थित है, तो भारत का राष्ट्रीय रेल संग्रहालय जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। आगे है निम्नलिखित में से कौन भारत का शुभांकर रेलवे है? तो भोलू एलिफेंट जो है वो भारत का शुभांकर है रेलवे का। आगे है भारतीय रेल ने अपने खाली स्थान जोन में बायोडीजल लोकोमोटिव की शुरुआत की है, तो उसका नाम हो जाएगा दक्षिण पश्चिमी रेलवे। आगे है कि भारत की सबसे धीमी रफ्तार वाली ट्रेन कौन सी है? तो भारत की सबसे धीमी रफ्तार वाली ट्रेन जो है वो है मेट्टुपलायम ऊटी नीलगिरी पैसेंजर। आगे है खाली स्थान एक अर्थ लग्जरी पर्यटन ट्रेन है, तो लग्जरी पर्यटन ट्रेन है डेजर्ट सर्किट। आगे है कि भारतीय रेलवे की अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक ब्यूरो सुविधा खाली स्थान में उपलब्ध नहीं है, तो जो है तिरुवनंतपुरम में उपलब्ध नहीं है। आगे है कि जबलपुर मध्य रेलवे मध्य प्रदेश में स्थित रेलवे जोन मुख्यालय का नाम बताइए जो सभी मानव रहित क्रॉसिंग को खत्म करने के लिए भारतीय रेलवे में पहला रेलवे जोन बना है, तो उसका नाम हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पश्चिम मध्य रेलवे।
आगे है कि भारत की सबसे लंबी दूरी की रेलगाड़ी किन स्टेशनों के बीच चलती है? तो उसका नाम बताना है। तो उसका सही जवाब हो जाएगा डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। आगे है कि इनमें से आ, किस रेलगाड़ी का इंजन विश्व की सबसे पुरानी कार्यशील भाप वाला इंजन है? तो इसका नाम हो जाएगा कि फेरी क्वीन। आगे है कि भारतीय रेलवे द्वारा एक परीक्षण के आधार पर पेश किए जाने वाले हाइब्रिड वैक्यूम टॉयलेट में अपने निर्वहन का निपटान है। तो इसका सही आंसर आपको बताना है। तो इसका राइट ऑप्शन जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बायो शौचालय सीधे। आगे है कि भारतीय रेलवे में खाली स्थान जोन है, तो अभी तक 18 जोन है भारतीय रेलवे का, 18। आगे है कि डीजल लोकोमोटिव वर्क कहाँ पर स्थित है? तो डीजल लोकोमोटिव जो वर्क है वो वाराणसी में स्थित है। आगे है कि भारतीय रेलवे की यात्री आरक्षण प्रणाली किसने डिजाइन की थी? तो ये जो है सी आर आई एस ने डिजाइन की थी, याद रखिएगा सी आर आई एस. आगे है भारतीय रेल नेटवर्क लगभग खाली स्थान स्टेशनों को जोड़ता है, तो जो है ऑप्शन नंबर सी 8000 नेटवर्क को जोड़ता है। आगे है कि भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है? तो इस सुरंग का नाम है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पीर पंजाल सुरंग। आगे है कि भारतीय रेलवे बोर्ड अधिनियम किस वर्ष पास हुआ था? ये जो है 1905 में पास हुआ था। निम्नलिखित रेलगाड़ियों में से कौन सी भारत में समय और दूरी के संदर्भ में सबसे लंबे रेल मार्ग पर चलती है? ये जो है विवेक एक्सप्रेस सबसे लंबे रेल मार्ग पर चलती है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय रेलवे में के एक क्षेत्र मतलब जोन को दर्शाता नहीं है? तो ये जो है ई डब्ल्यू आर को नहीं दर्शाता है। बाकी south eastern central railway, east central railway और नॉर्थ ईस्ट रेलवे। आगे है कि मिशन रफ्तार किस प्रोजेक्ट से जुड़ा है? तो रेल यातायात से मिशन रफ्तार जुड़ा हुआ है। निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक नदी तटीय बंदरगाह है? जिसका सही जवाब हो जाएगा कि कोलकाता की नदी तटीय बंदरगाह। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा भारत देश बंदरगाह विहीन देश, निम्नलिखित में से कौन सा देश जो बंदरगाह के विहीन देश है? तो कजाकिस्तान में बंदरगाह नहीं है। आगे है सौर ऊर्जा द्वारा पूर्ण रूप से स्वचालित विश्व का सर्वप्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? तो उस हवाई अड्डा का नाम है कोचिन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, केरल। आगे है कि कंपनी इंटरग्लोब एविएशन जिसने हाल ही में अपना आईपीओ लॉन्च किया था, निम्नलिखित एयरलाइनों में से किसे नियंत्रित करता है? तो इंडिगो नियंत्रित करता है। आगे है कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन से राज्य में स्थित है? तो ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। आगे है एक सौ चौंसठ नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा बिजली उत्पादन का एक पर्यावरण के अनुकूल ढंग नहीं है? तो ये जो है थर्मल पावर से बिजली उत्पादन करना पर्यावरण का अनुकूल ढंग नहीं है। आगे है कि भूटान की राजभाषा कौन सी है? तो भूटान की जो राजभाषा है वो है अंग्रेजी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा अंग्रेजी। आगे है कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा प्लांट स्थित है। तो कुडनकुलम जो परमाणु ऊर्जा जो है वो तमिलनाडु में स्थित है। आगे है कि 2015 में अंटार्कटिका में स्थापित न्यूनतम रिसर्च बेस का नाम क्या है? तो न्यूनतम रिसर्च बेस का जो नाम है वो है भारती। आगे है तमिलनाडु और श्रीलंका के में सामान्यतः बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो उस भाषा का नाम हो जाएगा तमिल। आगे है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय कहाँ है? तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है। आगे है कि 2015 के अंत तक भारत ने अंटार्कटिका में खाली स्थान अनुसंधान स्टेशन स्थापित कर दिए हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा तीन। आगे है कि विषम चुनना है तो इनमें से विषम जो हो जाएगा वो हो जाएगा सिलिकॉन वैली। आगे है कि Tata Institute of Fundamental Research खाली स्थान में स्थित है, तो ये जो है मुंबई में स्थित है। चलिए आगे का जो प्रश्न होगा वो अर्थशास्त्र से संबंधित होगा। तो अर्थशास्त्र से संबंधित जो पहला प्रश्न है वो कुछ इस प्रकार है कि उपभोक्ता द्वारा स्वेच्छा से किसी वस्तु के लिए भुगतान करना और उसके द्वारा भुगतान किए गए वास्तविक मूल्य के अंतर को क्या कहते हैं? तो उसे उपभोक्ता अधिकोष कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो जीवाश्म ईंधन जो है बिजली नहीं है, बाकी ये सब जीवाश्म ईंधन है जो दिए गए थे ऑप्शन में, कोयला, पेट्रोल और पीट। आगे है कि मार्क्सिज्म के अनुसार खाली स्थान विकास का तीसरा स्तर है, तो पूंजीवादी विकास का तीसरा स्तर है। जब कुल उपयोगिता अधिकतम हो जाती है तो सीमांत उपयोगिता हो जाती है, तो शून्य हो जाती है।
आगे है कि किसी भी उत्पाद के पैकेज पर अंकित एमआरपी का अर्थ होता है। तो अंकित एमआरपी का जो अर्थ होता है वो है मैक्सिमम रिटेल प्राइस, ठीक है, एमआरपी मैक्सिमम रिटेल प्राइस। उस बाजार को क्या कहते हैं जहां बहुत कम संख्या में कुछ कंपनियां साथ मिलकर बाजार के बहुमत के नियंत्रित करती है? तो ऐसे को कहा जाता है ओलिगोपोली। आगे है निम्नलिखित में से मुख्य बाजार का सर्वोत्तम उदाहरण क्या है? तो मुख्य बाजार का जो सर्वोत्तम उदाहरण जो दिया गया ऑप्शनों में से है वो है बाजार जहां मांग और आपूर्ति से मूल्य निर्मित होता है। वह व्यक्ति जो एक साझेदारी फर्म को केवल अपना नाम देता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे जो है नॉमिनल पार्टनर कहा जाता है। आगे है कि एक संयुक्त उत्पाद के रूप में कई उत्पादों की बिक्री की पेशकश को क्या कहते हैं? तो उसे जो है उत्पाद की गठरी कहा जाता है। आगे है जिस बाजार में स्पर्धा की कमी हो तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे जो है मोनोपोली कहा जाता है। वित्तीय वर्ष से लंबित मतदान के हिस्से के लिए लोकसभा द्वारा किए गए अनुमानित व्यय के लिए अनुदान कहा जाता है, तो जो है लेखानुदान उसे कहा जाता है। आगे है कि निम्नलिखित में से सर्वाधिक उचित विकल्प चुनना है। सकल घरेलू उत्पाद एक निश्चित अवधि दौरान का क्या कुल मूल्य है? तो जो है एक देश के भीतर सभी तैयार माल और दी गई सेवाओं के कुल मूल्य है। आगे है केंद्रीय रेलवे बजट को सामान्य बजट के साथ प्रस्तावित विलय किस वर्ष किया गया था? तो जो विलयीकरण जो है वो 2017-18 में किया गया था। आगे है कि वर्ष 2016 में निम्नलिखित में से किस रेलवे मंत्री ने रेल बजट पेश किया था? तो रेल बजट पेश करने वाले जो मंत्री का नाम है सुरेश प्रभु 2016 में। वर्ष 2016-17 के केंद्रीय बजट के अनुसार प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का कितना प्रतिशत भारत उत्पादित खाद्य उत्पादों में विपणन को एफ आई पी बी के माध्यम से करने के अनुमान प्रदान की जाती है? तो ऑप्शन नंबर बी हंड्रेड परसेंट। आगे है कि रेलवे बजट 2016 के अनुसार रेलवे विश्वविद्यालय की स्थापना का प्रस्ताव कहाँ रखा जाने वाला है? तो जो है वडोदरा में रखा जाने वाला है। 2015 में संसद में पेश किया गया जीएसटी विधेयक है। तो जो जीएसटी विधेयक है वो है एक संविधान संशोधन विधेयक है।
आगे है कि टैक्सेस की कटौती के बाद व्यक्ति के पास उपलब्ध आय को कहते हैं, तो उस उपलब्ध आय को प्रयोग के लिए उपलब्ध आय कहा जाता है। आगे है करारोपण की वह विधि कहाँ क्या है जहाँ पर कराधान राशि बढ़ने के साथ साथ करों के दर में बढ़ोतरी हो जाती है, तो उसे जो है प्रगतिशील कर कहते हैं। आगे है कि वस्तु एवं सेवा कर के संबंध में इसमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसमें से जो कथन सत्य नहीं है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह एक प्रत्यक्ष कर है। आगे है कि आ, किस बैंक ने भारत की बिना संपर्क आधारित मोबाइल भुगतान सुविधा प्रारंभ की? तो जो है आईसीआईसीआई बैंक ने प्रारंभ की है। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे अच्छा भारत का पूंजी लाभ कर वर्णन करता है? तो ये जो है ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा, एक साल के दौरान पूंजीगत संपत्ति की बिक्री से लाभ पर कर प्रदान करना। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय रुपयों की विनिमय दर के संबंध में सही नहीं है? तो यह भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा तय किया गया है, यह सही नहीं है। आगे है निम्नलिखित में से कौन सी एक अमूर्त परिसंपत्ति है? तो अमूर्त परिसंपत्ति का नाम हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि साख। आगे है कि भारत में पहला बैंक कौन सा था? तो भारत में पहला बैंक था वो बैंक ऑफ हिंदुस्तान था। आगे है बैंकिंग कारोबार की शुरुआत हेतु साझेदारों की अधिकतम सीमित संख्या क्या होती है? तो 20 अधिकतम सीमित संख्या है। आगे है कि इनमें से किस बैंक के बोर्ड ने भारतीय महिला बैंक को स्वयं में विलय करने को मौजूदा दौरा किया है? तो जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। आगे है कि रिजर्व बैंक द्वारा अब तक मुद्रित सबसे बड़ी करेंसी कौन सी है? तो जो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि दस हजार मुद्रित करेंसी है रिजर्व बैंक द्वारा। आगे है कि भारतीय मुद्रा नोटों के अग्रभाग पर दिखाई देने वाले भारतीय रिजर्व बैंक के मुद्रण के लिए किस तकनीक का प्रयोग किया जाता है? तो उस तकनीकी का प्रयोग को कहते हैं इंटाग्लियो प्रिंटिंग। ठीक है। आगे है कि किसी ऋण के लिए समर्थन प्रतिभूत होती है तो उसे कर्जदार की परिसंपत्ति कहा जाता है। आगे है 1955 में कौन से बैंक का नाम बदलकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नाम रखा गया था? तो उस बैंक का नाम हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि imperial bank of India. Bharat भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के तेईसवें गवर्नर कौन हैं? तो रघुराम राजन उसके तेईसवें गवर्नर हैं।
आगे है, भारत सरकार द्वारा रुपये चिन्ह को किस वर्ष में अपनाया गया था? तो जो उसे 2010 में अपनाया गया था। आगे है कि भारत के भुगतान बैंकों को निम्नलिखित में से किस गतिविधि की अनुमति नहीं है? तो उसे जो है पैसों का उधार देना अनुमति नहीं है। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा 2005 से पहले के नोटों को बदलने के लिए घोषित अंतिम तिथि है तो जो है ऑप्शन नंबर बी 30 जून 2016। आगे है कि भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था? तो जो है उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। आगे है भारतीय मुद्रा नोटों के छपाई के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री है, तो सामग्री का नाम है कपास एवं कपास के लत्ते। आगे है कि भारतीय करेंसी नोटों के पिछले भाग पर कितनी भाषाएँ मुद्रित होती है? तो पिछले भाग पर जो है पंद्रह भाषाएँ मुद्रित होती है। आगे है निम्नलिखित पूर्व प्रधानमंत्रियों में से किसका नाम भारतीय करेंसी नोटों पर देखा जा सकता है? तो उसका नाम है डॉक्टर मनमोहन सिंह, जिसका नाम भारतीय करेंसी पर देखा जा सकता है। एक रुपये के नोटों पर किसके द्वारा हस्ताक्षर होते हैं? तो एक रुपये के नोटों पर जो है वो केंद्रीय वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है। याद रखिएगा, केंद्रीय वित्त सचिव। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक इस समूह से संबंधित नहीं है? तो जो है क्रेडिट कार्ड इस समूह से संबंधित नहीं है। आगे है कि रुपयों के लिए चिन्ह को डिजाइन करने के लिए आयोजित प्रतिस्पर्धा में विजेता कौन था? तो उस विजेता का नाम है उदय कुमार। आगे है कि भारतीय मुद्रा के नोटों कहाँ मुद्रित किए जाते हैं? तो भारतीय मुद्रा के जो नोट हैं वो जो हैं नासिक में मुद्रित किए जाते हैं। आगे है भारतीय रिजर्व बैंक का नियामक प्राधिकरण है, तो उसका नाम है बैंकों द्वारा प्राधिकरण किया जाता है। आगे है कि I work at the rate home पहल के लिए है, तो किसके पहल के लिए है? तो जो है बैंक के महिला कर्मचारी के लिए पहल है। आगे है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने हाल में एस बी आई एक्सक्लूसिव नामक पोर्टल जारी किया है। यह है यह एक संपत्ति प्रबंधन उत्पाद है। आगे है अधिकांश रोबोटो रोबोटिक्स बैंकिंग का प्रयोग बढ़ रहा है। भविष्य के वित्तीय लेन देन खाली स्थान प्रौद्योगिकी आधारित होगी, तो वो जो है वायरलेस प्रौद्योगिकी आधारित होगी।
आगे है कि मुंबई वासियों के लिए भारतीय डाक सेवा के द्वारा शुरू किया गया माई स्टाम्प की मुख्य विशेषता क्या है? तो उसका मुख्य विशेषता है अपनी व्यक्तिगत डाक स्टैम्प प्राप्त करो। आगे है कि निम्नलिखित में से भिन्न ज्ञात करना है, तो इसका जो इनमें से भिन्न है वो है ई एम आई। आगे है कि I F S C किसका संक्षिप्त रूप है? तो वो जो है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड का एक फुल फॉर्म है। आगे है एक क्रेडिट कार्ड को स्वाइप करना खाली स्थान सिद्धांत पर आधारित है, तो वो जो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर संबंधित है। किस यूरोपीय देश ने सर्वप्रथम बैंक नोटों की शुरुआत की तथा हाल ही में दुनिया में पहला कैशलेस देश बनने के कारण सुर्खियों में है? इसका सही जवाब हो जाएगा स्वीडन। आगे है अर्थशास्त्र में बहुत गहरी, लंबी और दर्दनाक मंदी को खाली स्थान कहा जाता है, तो उसे अवसाद कहा जाता है। आगे है कि वर्ष 2014 में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस सूचकांक का प्रयोग मुद्रास्फीति का आकलन करने हेतु किया था? इसका सही जवाब हो जाएगा सीपीआई। आगे है कि भारत में स्टॉक मार्केट के लिए कौन सी मुख्य नियामक प्राधिकरण है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। आगे है कि स्थानीय संपत्ति की खरीदारी हेतु बाह्य स्रोतों से उपलब्ध राशि में बढ़ोतरी को क्या कहते हैं? तो उस बढ़ोतरी को कहा जाता है पूंजीगत अंतःप्रवाह। आगे है कि जवाहर रोजगार योजना का प्रारंभ कब हुआ? तो जवाहर रोजगार योजना का जो प्रारंभ हुआ है वो एक अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में हुआ है। एफ डी आई का अर्थ क्या है? तो एफ डी आई का जो अर्थ हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। आगे है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत जोखिम कवरेज कितना है? तो इसका जोखिम कवरेज जो है दो लाख रुपया है। आगे है ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किए गए समन्वय पोर्टल का उद्देश्य क्या है? तो उस समन्वय पोर्टल का जो उद्देश्य है वो है सांसद आदर्श ग्राम योजना के प्रगति और कार्यान्वयन की निगरानी करना। आगे है वर्ष 2009 में केंद्र सरकार ने कैबिनेट रैंक के साथ खाली स्थान को विशिष्ट पहचान परियोजना का आ, कार्य सौंपा था। तो किसे सौंपा था? तो नंदन एम नीलकेनी को सौंपा था।
आगे है, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत तीन नए अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था क्रमानुसार मंगलागिरी और महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल में स्थापित किए जाएंगे, जिसका सही जवाब हो जाएगा नागपुर और कल्याणी। आगे है कि जे ए एम जनधन आधार मोबाइल योजना के हाल ही में देश में शुभांकर किस वर्ष 2015 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार जे ए एम के संबंध में इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो उसको बताना है, तो इसमें जो है ऑप्शन ए गलत है। आगे है कि मेक इन इंडिया 13 से 18 फरवरी 2016 को खाली स्थान में शुरू किया गया था, तो मुंबई में शुरू किया गया था। आगे है कि भारत की स्टैंड ऑफ योजना की मंशा क्या है? तो भारत की स्टैंड ऑफ योजना की जो मंशा है वो है ऑप्शन नंबर बी, अनुसूचित जाति, जनजाति और महिला उद्यमियों के बीच उद्यमशीलता को बढ़ावा देना। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल राष्ट्रीय फसल बीमा योजना को दर्शाता है? तो उसे जो है option number C P M F B I Y जो है दर्शाता है। आगे है, नीति आयोग का अर्थ है, तो नीति आयोग का अर्थ है national institution for transforming India. आगे है, निम्न में से कौन सी बाल कल्याण स्कीम नहीं है? तो इस स्कीम जो है वो है स्वयं सिद्ध अभिमान। आगे है, अकाल पीड़ित क्षेत्रों में ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत कार्य दिवसों की संख्या की कितनी बढ़ोतरी की गई है? तो 50 बढ़ोतरी की गई है। भारत सरकार की खाली स्थान पंचवर्षीय योजना का ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा है, तो कौन सी नंबर का ड्राफ्ट वो तैयार किया गया है? तो जो है बारहवीं नंबर, नंबर का ड्राफ्ट तैयार किया गया है हाल ही में। आगे है कि स्वच्छ भारत मिशन किस लिए है? तो स्वच्छ भारत मिशन जो है वो भारत को स्वच्छ एवं स्वस्थ बनाने के लिए है। आगे है, प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत किस राज्य ने 100% वित्तीय समावेशन हासिल किया है? तो उस राज्य का नाम हो जाएगा मेघालय स्टेट। आगे है 73 नंबर का क्वेश्चन की अमृत योजना का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो अमृत योजना का नाम अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया है। आगे है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नमामि गंगे परियोजना कब शुरुआत किया गया था? तो जुलाई 2014 में शुरुआत किया गया था। Option number B is the right option. आगे है कि जनवरी 2016 में अतुल्य भारत अभियान के लिए किस नए चेहरे का चयन किया गया था? तो उस चेहरे का नाम है option number B Amitabh Bachchan. आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जन औषधि अभियान का मुख्य उद्देश्य है? तो उसका सही जवाब हो जाएगा गुणवत्ता की दवाइयों की उपलब्धता का प्रमाण चिन्ह अंकित करना।
आगे है कि भारत को वैश्विक विनिर्माण हब के रूप में विकसित करने के लिए किस सामाजिक मीडिया दिग्गज को नवंबर 2015 में मेक इन इंडिया इमोजी की शुरुआत की? उसका नाम हो जाएगा ट्विटर। आगे है कि अन्वेषा योजना, जिसका उद्देश्य अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के लिए गुणवत्ता प्रशिक्षण शिक्षा प्रदान करना है, किस राज्य सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया? ये जो है उड़ीसा स्टेट के द्वारा प्रारंभ किया गया था। मेक इन इंडिया का प्रतीक किसका बना है? तो मेक इन इंडिया का जो प्रतीक है वो आ, कोगस से बने शेर का है। आगे है कि सोइल हेल्थ कार्ड के बारे में क्या सच नहीं है? तो यह सरकार द्वारा प्रायोजित योजना है, ये सच नहीं है। और तीन ऑप्शन सही है, जैसे कि मिट्टी के पोषक तत्वों को बुनियादी इनपुट प्रदान करना, किसानों की उत्पादकता में सुधार लाने में मदद करता है और फसल के लिहाज से उर्वरकों की सिफारिश करता है। आगे है कि विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा वर्ष 2016 में प्रारंभ किए जाने वाला इनमें से कौन सा एक ऑप्शन कार्यक्रम है जिसे किसानों को सशक्त बनाने का उद्देश्य से शुरू किया गया था? तो उस प्रयोजन का नाम हो जाएगा बायोटेक किसान। आगे है कि भारत में आर्थिक उदारीकरण किस साल शुरू किया गया था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू किया गया था। आगे है जनसंख्या के आधार पर देश का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश खाली स्थान दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र माना जाएगा, केंद्र शासित के रूप में नहीं तो कौन सा आ जाएगा? तो जो पुदुचेरी आ जाएगा। आगे है कि विश्व बैंक ने भारत को 15 दिसंबर 2015 को खाली स्थान के लिए अमेरिकी 1.5 बिलियन डॉलर का ऋण स्वीकृत किया है। तो स्वच्छ भारत अभियान के लिए 1.5 बिलियन का ऋण स्वीकृत किया गया है। आगे है कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना था? तो टोटल जनसंख्या घनत्व जो था तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। आगे है निम्नलिखित राज्यों को वर्तमान आबादी के अनुसार बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करना है, तो सबसे बड़ा राज्य बताना है। तो दिए गए ऑप्शनों में से जो है सबसे बड़ा राज्य जो हो जाएगा आबादी के अनुसार से वो हो जाएगा महाराष्ट्र, आबादी के हिसाब से। यहाँ पास केरल गलत दिया हुआ है। आगे है कि भारत की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो है उत्तर प्रदेश। आगे है न्यूनतम जनगणना के अनुसार किस भारतीय राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? वो है अरुणाचल प्रदेश। आगे है कि उस केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताइए जो केंद्र सरकार द्वारा घोषित प्रस्तावित स्मार्ट शहरों की पहचान सूची में शामिल है, तो उसका नाम हो जाएगा नई दिल्ली शहर।
आगे है कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार साक्षरता दर का अनुमान कुल आबादी का लगभग कितना परसेंट लगाया गया है? तो वो जो है चौहत्तर परसेंट के आसपास लगाया गया है। स्मार्ट सिटी अभियान के तहत निम्नलिखित में से कौन सी चीज़ स्मार्ट सिटी बनाने वाली चीज़ों में चीज़ों को दर्शाती है? तो वो जो है किफ़ायती आवास विशेष रूप से वरिष्ठ नागरिकों के लिए दर्शाती है। आगे है स्मार्ट सिटी अभियान के तहत निम्नलिखित में से कौन सा स्मार्ट सिटी बनने वाली चीज़ों का प्रतिनिधित्व नहीं करती है? तो जो है विशेष रूप से गरीबों के लिए किफ़ायती आवास जो है वो नहीं करती है। निम्नलिखित शहरों में से कौन सा एक स्मार्ट सिटी मिशन के तहत जनवरी 2016 में केंद्र सरकार द्वारा जारी बीस प्रस्तावित स्मार्ट सिटीज की पहली सूची में शामिल है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुवाहाटी। आगे है कि भारत में हंड्रेड परसेंट प्राइमरी शिक्षा प्राप्त करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो उस राज्य का नाम है केरल। आगे है कि फोर्ब्स के 2016 दुनिया में अरबपतियों के रैंकिंग सूची में भारत के अरबपति मुकेश अंबानी का कौन सा नंबर का स्थान है? तो जो है छत्तीस नंबर के अरबपति हैं। आगे है कि कौन सा देश सतत सस्टेनेबल द्वारा प्रकाशित विश्व आनंद सूचकांक 2015 की सूची में सबसे ऊपर है? तो वो जो है स्विट्जरलैंड हो जाएगा। आगे है कि कौन सा देश दान सहायता फाउंडेशन के विश्व प्रदान इंडेक्स 2015 में शीर्ष पर रहा था? तो उसका नाम बताना है, वो हो जाएगा म्यांमार। आगे है कि मानव विकास सूचकांक द्वारा यूनाइटेड नेशन की डेवलपमेंट प्रोजेक्ट रिपोर्ट अलग अलग देशों की इनसे किस आधार पर तुलना नहीं करती है? तो कॉरपोरेशन अधिशासन। आगे है कि फोर्ब्स दुनिया के सबसे शक्तिशाली लोग 2015 की सूची में कौन सा भारतीय शीर्ष दस शामिल हैं? ये जो है option number A Narendra Modi दस में शामिल हैं। आगे है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जनवरी 2016 को अपने भ्रष्टाचार बोध इंडेक्स में भारत को एक सौ अड़सठ देशों की सूची में क्रमांक पर डाला है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि छिहत्तरवें स्थान पर। तो आज का वीडियो इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।